नमस्कार फ्रेंस मैं हूं नूतन और सुवाबत करती हूं आप सबका अपनी यूट्यूब चैनल में आज हम बात करेंगे इस प्लांट के बारे में जिसका नाम है फिलोडेंडरन फिलोडेंडरन प्लांट को किस तरीके से इंडोर और आउटडोर रखा जा सकता है या इसकी म मिट्टी बनानी होती है वो एक वेल्ड्रेंड आपको स्वाइल बनानी होती है वेल्ड्रेंड स्वाइल बनाने के लिए आपको इसमें यूज करना पड़ेगा एक पार्ट सैंड का सेकंड पार्ट आपको गार्डन स्वाइल लेनी है और थर्ड पार्ट आपको लेना है व आप इसको छे महिने में या चार महिने में एक बार काउडंग मैनियोर दे सकते हैं ड्राइ काउडंग मैनियोर जो होता है वो इस प्लांट के लिए सबसे बेस्ट होता है मैं अक्सर इस प्लांट को वही देती हूँ अब बात करते हैं इस plant की lighting के बारे में तो lighting के लिए अगर आप इसको outdoor रखते हैं तो आप इसको तेज धूप में बिलकुल मत रखिए क्योंकि तेज धूप में ये बहुत अच्छा grow नहीं कर पाता है और इसकी जो leaves होती है वो burn होनी start हो जाती है और अगर आप इसको indoor रखते हैं तो indoor रखने के लिए आपको एक ऐसा corner ढूणना चाहिए जहां पर थोड़ी छन करके आपकी रोशनी आती हो खिरकी से और अब बात करते हैं friends ये जो देखिए आप देख सकते हैं मैंने इसमें एक moss stick में इस plant को अपना लपेटा हुआ है और इस moss stick में ये plant बहुत अच्छे से grow कर रहा है और दूसरी चीज़ मैं क्या करती हूँ जब मैं पानी डालती हूँ तो इस moss stick को अच्छे से मैं जो है misting कर देती हूँ leaves पे और इस moss stick पे भी जिसकी वज़े से ये plant बहुत सुन्दर तरीके से और अच्छे तरीके से grow कर रहा है आप इसकी growth देखी सकते हैं ये कितना बढ़िया तरीके से इस moss stick में देखिए grow कर रहा है ये तो इसका reason सिर्फ और सिर्फ यही है कि मैं इसे over watering से बचाती हूँ इसकी lighting मैंने perfect रखी वही है बाकि और कुछ ही है आपसे नहीं इसके साथ ही friends ये एक air purifying plant भी है अगर आप इसे indoor रखना चाहें तो आप इसे indoor भी रख सकते हैं इसकी पतियों पे आप अगर misting करेंगे तो इसकी पतियां बहुत अच्छी रहेंगी साफ सुत्री रहेंगी और इसकी growth भी बहुत अच्छी होती रहेगी इसलिए misting ये plant बहुत पसंद करता है आप कोशिश कीजिए कि आप इसमें misting ज्यादा से ज्यादा करें जब भी आप watering करें तो साथ के साथ आप misting भी करते हैं बाकि ये जो moss stick है ये बहुत helpful है इस plant के लिए तो आपको इस plant में कुछ भी खास बातों का ध्यान नहीं रखना है सिवाए इसकी आपको मिट्टी बनाने के बारे में इसकी watering के बारे में बस ये दो चीज़ें अगर आप ध्यान रखेंगे और इसकी lighting का आप सही तरीके से अ इतनी अच्छी लग रही है तो बस इनी दो तिन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है और आपको किसी भी तरीके की problem नहीं आएगी अपने फिलो डंडन के प्लांट में तो अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप मेरे चैनल को subscribe कर दीजेगा पसंद आपको कहो तो झापको कर दो मेरे ाूड़ों ख्या है तो प्संदियो अधने आपको आप पसंदियो angे का इतनी चैनल को और है क्त तो किसी अपमे ठापको, किसी अप्या का scarf पुर्स है किसी घएवार आपको, किसी जग़ों मेरे शोडन के बना मैं नहीं आपको, किसी